हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी दोस्तों। आज मैं Reactjs में Tic Tac Toe game बनाएँगे। तो गेम क्या है, ये वाला हमारे पास एक बोर्ड है, इसके बीच ऐसे ही हम प्ले करेंगे। तो इधर लिखा आ रहा है नेक्स्ट प्लेयर किसकी टर्न है, तो इसको विन करना है हमने, वो भी हम चेक करेंगे क्या हमारे पास विनर का मैसेज आ रहा है। तो विनर कौन हुआ, ये वाला। अब दूसरी बार चेक करते हैं, दूसरे प्लेयर का चेक कर लेते हैं। इधर आ गया जे और यहाँ पे जे, तो विनर कौन हो गया, जे वाला। मतलब बिल्कुल परफेक्ट है। एक इसमें बटन भी ऐड कर देंगे लास्ट में कि जहाँ पर न्यू गेम या फिर रीस्टार्ट का बटन, तो हमें बार बार पेज रिफ्रेश नहीं करना पड़ेगा, इधर बटन ऐड कर देंगे। तो यही गेम हम बनाएँगे। वो बहुत ही आसान कोड मैंने लिखा है, बहुत ही ज्यादा मुश्किल नहीं है, आसान कोडिंग के साथ इसको क्रिएट करेंगे। इंपोर्ट कर लेते हैं रिएक्ट को फ्रॉम रिएक्ट कॉन्स्ट ऐप, यहाँ पे एक्सपोर्ट कर दो। चलिए सबसे पहले बारी आती है बोर्ड क्रिएट करना है, तो इसमें कुछ ज्यादा हमने एच टी एम एल का कोड नहीं लगाना। रिटर्न यहाँ पे एक डिव लगा के इसको बस क्लास नेम ऐड कर देंगे, नेम इसका गेम रख देते हैं, div class name game board. तो मैंने सी एस एस की फाइल ऐड कर रखी है तो इसको मैं हटा देती हूँ, तो मैं आपको बता दूँ कि सी एस एस कैसे लगानी है। एक और डिव लगाओ, अब ये हमारा मेन डिव रहेगा, इसको क्लास नेम ऐड कर दो बोर्ड रो, तो रो इसके साथ बननी है। अब सबसे आसान तरीका है बोर्ड क्रिएट करने का, मैं इधर एक नाम दे देती हूँ रेंडर, रेंडर ही रहने देते हैं, कुछ भी नाम देना है अपने फंक्शन का नाम एक क्रिएट कर लेना है। यहाँ पे जीरो लिख देते हैं। अब इसको कॉपी कर लेते हैं, यहाँ पे आ जाओ, इधर टॉप पे सबसे पहले हमने क्रिएट करने हैं छोटे छोटे बटन्स। तो वो बटन्स कैसे क्रिएट करने हैं, क्योंकि जिस पे हम क्लिक कर रहे थे ना वो बटन्स थे। कॉन्स्ट यहाँ पे जो रेंडर वाला हमने बनाया है ना उसको यहाँ पे डिफाइन कर दो, ऑब्जेक्ट इसका बना दो, एक नाम दे दो कुछ भी, रिटर्न कर दे हमें, यहाँ पे बटन क्रिएट कर लो बस। इसको मैं रिफ्रेश करके दिखा देती हूँ, ये सब हट जाएगा। ये नौ बटन्स है, ठीक है, वो देखो एक बटन लग गया। अब इसके ऊपर हम कुछ भी लिखेंगे तो ये यहाँ हमें नजर आएगा। अब ये तो कोई बड़ी बात नहीं है, बटन तो वैसे भी हम क्रिएट कर लेते हैं। इसमें बड़ी बात पता क्या है, यहाँ पे जाओ दो तीन, यहाँ पे वैल्यू चेंज करो एक दो। आपने मल्टीपल बटन बनाने हो ना रिएक्ट में, मल्टीपल बटन क्रिएट किए बिना ही आप बटन्स की लेंथ अपने आप इंक्रीज कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर ये वाला कोड लगा दिया। अब बेशक मैं यहाँ पे सौ बटन क्रिएट करना चाहूँ ना तो वो भी मैं कर सकती हूँ ईजिली, बस यहाँ पे वैल्यू चेंज करनी है। तो मेरे पास एक रो बन गई, इस रो को कॉपी कर लो, पेस्ट पेस्ट, यहाँ पे चेंज क्या करना है, वैल्यूज तीन चार पाँच, छ, सात, ज़ीरो से स्टार्ट किया तो एट तक जाएगा जी। अब मेरे पास टोटल नौ बटन हो जाने, ठीक है। इन बटन को सबसे पहले करो डिजाइन। सबसे पहले मेरे पास गेम वाला जो था, गेम वाली क्लास, उसकी बारी। सबको डिस्प्ले फ्लेक्स में कर दो। फ्लेक्स डायरेक्शन रो में चाहिए, या रो या कॉलम होते हैं। गेम बोर्ड, जो गेम बोर्ड है उसको भी डिस्प्ले फ्लेक्स में करो। इसकी फ्लेक्स डायरेक्शन रखो कॉलन, एक की रो रहेगी दूसरे की कॉलन। जो बोर्ड रो है डिस्प्ले कर दो फ्लेक्स में, इसकी फ्लेक्स डायरेक्शन रखो रो। अब यहाँ पे चलो, जो बटन क्रिएट किया है ना हमने, उसको एक क्लास दे दो। बटन भी यूज कर सकते हैं डायरेक्ट आप एट्रीब्यूट, नहीं तो आप एक इसको क्लास दो, नाम इसका एस क्यू रख देते हैं। जहाँ पे आओ dot S Q, height width mention करो, जितनी हाइट है उतनी ही विड्थ रखना, नहीं तो वो टेढ़ा मेढ़ा सा बन जाएगा। एटी पिक्सल। इसका फॉन्ट साइज भी चेंज करो, जो बीच में लिखेंगे ना थोड़ा बड़ा लगना चाहिए। Font weight bold. CSS file हमने इंपोर्ट नहीं की इधर, जहाँ पे आके इंपोर्ट कर लो। बटन बन गए। अब बीच में गैप चाहिए क्योंकि बटन सारे चिपके हुए हैं, तो मैं जहाँ पे ऐड करूंगी मार्जिन, एक तो बॉटम से आना है, थोड़ा ही ऐड करेंगे, आपकी मर्जी है, एक मार्जिन राइट से। अब बीच में स्पेस आ जाएगी, स्पेस आ गई। बॉर्डर लगाना है कोई लगा सकते हैं, बॉर्डर लगा दो टू पिक्सल सॉलिड, मैं रेड कलर का लगा रही हूँ। बैकग्राउंड कलर एक लगाना है, ये वाला लगा देते हैं, लग गया। आप बैकग्राउंड में इसको कोई, इसके जो पूरी बैकग्राउंड है ना स्क्रीन की, उसमें कोई इमेज वगैरह लगा के इसको सेंटर में करके अच्छी सी एक गेम बनाओ। तो यहाँ पर इमेज लगाने की जरूरत नहीं, बस इसका बैकग्राउंड कलर चेंज कर दो। कर्सर पॉइंटर जरूर रखेंगे। जहाँ पे देखो मैं हॉवर कर रही हूँ तो मेरे पास हाथ का निशान ही आ रहा। अब देखो रिफ्रेश हो गया, कर्सर पॉइंटर इसको बोलते हैं, तो हमें पता चल जाता है कि जहाँ पे क्लिक करना है। हॉवर का भी लगा सकते हैं, जो भी एस के है उसको जब कोई बंदा हॉवर करेगा। बैकग्राउंड कलर चेंज कर दो, ये वाला लगा देते हैं।
अब सही है, हॉवर करने पे ये हो गया कंप्लीट। अब चलते हैं इधर, बटन हमारा बन गया है। जो हमने बटन क्रिएट किया है ना ये वाला, इसके ऊपर जब कोई बंदा क्लिक करेगा तो यहाँ पे आपने ऑन क्लिक फंक्शन लगाना है। एक नाम इसका मैं रख देती हूँ हैंडल, यहाँ पे एरो फंक्शन आएगा ऐसे, हैंडल क्लिक नाम इसको दे रही हूँ। और इसमें एक ऑब्जेक्ट इंडेक्स जो हमने बनाया था ना ये वाला, इसको पास करेंगे तो इसको पता चल जाएगा कि यहाँ पर इसने वर्किंग क्या करनी है। अब ये जो हैंडल क्लिक बनाया है ना, कॉन्स्ट यहाँ पे हैंडल क्लिक को डिफाइन करो, इसकी कोडिंग कैसे करेंगे, जब इंडेक्स यहाँ पे पास करो, जब कोई बंदा इस पे क्लिक करेगा, मतलब बटन के ऊपर क्लिक करेगा, इफ एक फंक्शन बना लो, मैं यहाँ पे सी ए एल कैलकुलेट चलिए लिख दे रहे हैं, ये एक फंक्शन बन गया मेरे पास, इसका भी एक ऑब्जेक्ट क्रिएट कर लो, बोर्ड बना देते हैं और कंडीशन लगाएंगे बोर्ड इंडेक्स। जो इंडेक्स है वो एरे के लिए हम यूज कर रहे हैं, ठीक है, एरे ही यूज होगा क्योंकि यहाँ पर मेरे पास नौ ग्रिड है, नौ के बीच हमने वैल्यू फाइंड करनी है, तो उसके लिए मेरे पास ये एरे यूज होना ही है। तो जहां पर मैं लगा रही हूँ रिटर्न कर दे बस ब्लैंक, रिटर्न कर दे, इसको हम बाद में देखेंगे ये है क्या। यहाँ पे आ जाओ, सबसे पहले पूरे फंक्शन के बाहर जाके आपने एक क्रिएट करना है, नाम इसको दे दो, कोई इनिट दे देते हैं, एक एरे क्रिएट करना है। नाइन बीच में लिखेंगे वैल्यू डॉट फिल कर दे नल। तो ये पता क्या करेगा काम, इसको कॉपी कर लो, इसको जाके हम पेस्ट कर देंगे, जहाँ पे ना एक बना देते हैं, हमने वेरिएबल्स के नहीं क्रिएट किए, पहले देख लो ये काम क्या करेगा। जो भी एरे बनेगा ना, मैंने नाइन वैल्यू लिखी है क्योंकि मेरे पास नाइन बटन्स है, तो ये क्या करेगा, फिल करेगा उसमें वैल्यूज, वैल्यूज कौन सी आनी, या तो एक्स या फिर ओ, तो ये एरे काम करेगा। अब यहाँ पे चलते हैं, कॉन्स्ट वेरिएबल्स बनाओ, कौन कौन से वेरिएबल्स चाहिए। एक मुझे चाहिए बोर्ड, सेट कर लो बोर्ड को, यूज स्टेट लगाओ, यूज स्टेट ये वाला अपने आप इंपोर्ट हो गया, इसको अभी हटा दो, नहीं तो ये प्रॉब्लम क्रिएट करेगा, मेरे पास क्रिएट हो गया है, कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं होना चाहिए इसमें। तो यूज स्टेट के बीच हम उसको पेस्ट कर देंगे इनिट, ये वाला हमने इधर डिफाइन करना है, ये आ जाएगा मेरे पास। उसके बाद कॉन्स्ट, एक इसको नाम दो नेक्स्ट, सेट नेक्स्ट, ये काम करेगा नेक्स्ट टर्न किसकी है, यहाँ पे इसको कर दो ट्रू, ट्रू कर दो, बाकी हम इसको बाद में देखेंगे कैसे ये काम करेगा। चलिए ये हो गया क्रिएट। अब यहाँ पे आ जाओ, हमने यहाँ पर हैंडल क्लिक वाला बनाया है ना, इधर ये हो गया खत्म रिटर्न, यहाँ पे आ जाओ। इधर मैंने बनाना है एक कॉन्स्ट न्यू बोर्ड वैल्यू। देखो एक्स और ओ हमने बोर्ड के बीच लिखनी कैसे है, क्योंकि मैं वहाँ पे टाइप करूँगी अभी कुछ भी नजर नहीं आना, वैल्यू कैसे जाएगी। न्यू बोर्ड पे वैल्यू को ऐड कर दो इंडेक्स की। यहाँ पे जो नेक्स्ट है टर्नरी ऑपरेटर, सबसे आसान तरीका है टर्नरी ऑपरेटर के साथ वैल्यू को शो कराने का। मेरे पास जो भी नेक्स्ट है, अगर कोई टर्न हुई ना, यहाँ पर एक बार ये प्ले हो गया, इसकी वैल्यू चली गई, उसके बाद फिर से कंडीशन चेक करेगा, इसकी टर्न खत्म, उसके बाद फिर से जे आ जाएगा, फिर से चेक करेगा, इसने प्रिंट कर दिया, फिर से जे आ जाएगा। ऐसा नहीं होना चाहिए ये सारी सारी टर्न एक्स की ही हो, दूसरे की बारी ना आए। तो यहाँ पर एक बार जे काम करेगा, एक, एक, एक बार जे, एक बार जे काम करेगा, एक बार जे काम करेगा। जे पॉसिबल है हमारे पास टर्नरी ऑपरेटर के साथ। ये टर्नरी ऑपरेटर होता है, सेट कर दो बोर्ड पे, किसको करना है, जो न्यू बोर्ड की वैल्यू होगी, तो बोर्ड पे न्यू वैल्यू आ जाएगी। न्यू वैल्यू एक्स भी हो सकती है, ओ भी हो सकती है। सेट कर दो, नेक्स्ट, नेक्स्ट वैल्यू पता क्या लिखेंगे, नेक्स्ट वैल्यू पता किसकी रहेगी। अब ये कंडीशन बहुत ही जरूरी है, मैंने यहाँ पे नॉट लगाया है, not next. Next क्या है मेरे पास, ये ये प्रिंट हो गई। अब उसके बाद नेक्स्ट वैल्यू किसकी आएगी, किसकी आएगी, not next. मतलब नेक्स्ट में अभी जे वाला था, अब जे वाला फिर से इसकी टर्न नहीं आनी चाहिए, टर्न आनी चाहिए इसकी। इसकी टर्न कैसे आएगी, जब मैं यहाँ पे नॉट लगा दूँगी। नॉट इसलिए लगाया क्योंकि ये प्रिंट हो चुका है, अब इसकी टर्न नहीं आनी, उसके बाद इसकी टर्न आनी है। अब जे प्रिंट हो गया, फिर से यहाँ पर नॉट, क्योंकि जे नेक्स्ट में इसकी वैल्यू रहेगी। अब यहाँ पे नॉट लगा दिया, फिर जे वाला प्रिंट नहीं होगा क्योंकि यहाँ पे नॉट लगा हुआ है। अब भाई तुमने नहीं जाना, अब टर्न इसकी है। तो जे वाली कंडीशन बहुत ही जरूरी है। अब यहाँ पे हो गया खत्म। जे वाला हमने, मैंने जहाँ पे लगा दिया ना, इसके बीच आना है कोड, जहाँ से उठा के जे वाली जो ब्रैकेट है ना, मेन हैंडल क्लिक वाली, इसके बीच कोड लगाना है आपने ध्यान से। तो मैंने बाहर लगा दिया था, क्लिक करने पे ये सारा कोड परफॉर्म होगा। एक बार रिफ्रेश करो, क्लिक करेंगे तो मेरे पास वैल्यू आएगी। वैल्यू कौन सी आनी है, बटन पे चलो, ये वाला जो बटन लगा है ना, बटन के ऊपर हम कोई ना कोई कुछ लिखते हैं तभी हमें बटन के ऊपर नजर आता है, हेलो लिखा है, क्लिक लिखा है, क्या लिखा है, तो वहाँ पे लिखते हैं इधर बटन वाले टैग के बीच। तो मैं यहाँ पे अपना वेरिएबल प्रिंट कर दूँगी, कौन सा, बोर्ड। बोर्ड के बीच वैल्यू इंडेक्स की प्रिंट करेंगे। Index one by one array के साथ ये काम करेगा। रिफ्रेश देख लेते हैं कोई एरर हो कि नहीं।
क्लिक करके देख लेते हैं। तो यहाँ पे क्लिक कर रहे हैं लेकिन मेरे पास कोई वैल्यू नहीं आई। इंस्पेक्ट करके एरर देख लेते हैं। यहाँ पे मेरे पास एक एरर है, एरर है मेरे पास कैलकुलेट is not defined. तो हमें ये पहले डिफाइंड करना पड़ेगा, इसको बंद कर दो। कैलकुलेट हमने जो बनाया है जे वाला, कॉपी कर लो इसको इधर, इसके बाद हम इसको इधर डिफाइन कर देते हैं। कॉन्स्ट कैलकुलेट ये फंक्शन है कि इसको ऐसे आप डिफाइन कर सकते हैं। रिफ्रेश कर देते हैं, इसकी वर्किंग हम बाद में कर देंगे, पहले हम चेक कर लेते हैं एरर। क्लिक करना है तो यहाँ पर अभी भी फिलहाल मेरे पास एरर है। अब इसको बंद करके एरर इधर से देखेंगे हम। तो सेटअप ये हमने किधर लगाया हुआ है, ये तो मैंने लगाया ही नहीं। जहाँ पे अपने आप ये इंपोर्ट हो गया तभी एरर आई है। इधर सेट बोर्ड आना है तो वो अपने आप यहाँ से सिलेक्ट हो गया। सेट बोर्ड रिफ्रेश कर लेते हैं, क्लिक करो तो अब देखते हैं हमारी एरर कौन सी रहेगी। Set board is not defined, ये वाला मैंने यहाँ पे डिफाइन किया है तो यहाँ पे सेट आएगा। स्पेलिंग मिस्टेक है, रिफ्रेश, क्लिक, वैल्यू आ गई, तो ये वैल्यू आनी चाहिए। अब यहाँ पे विनर फाइंड करेंगे, एक बार चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर विनर आना चाहिए, ये देखो विनर आना चाहिए। अब मेरे पास विनर कैसे कैलकुलेट करना है, अब हमना वो एक लॉजिक लगाना है, इधर ही लगा देते हैं। यहाँ पे लिखो जो हमने कैलकुलेट वाला बनाया है ना, उसके अंदर लॉजिक वाला आएगा, तो उसी के अंदर ये कोड लगा देते हैं। ये वाला कैलकुलेट वाला भी फंक्शन बनाया है ना, तो इसको एक ऑब्जेक्ट पास कर दो, स्क्वायर नाम का कर देते हैं। स्क्वायर कैसे लॉजिक लगाना बहुत ही आसान है। कॉन्स्ट एक वेरिएबल बना लो, लाइंस का बना देते हैं, एरे के बीच फाइंड करेंगे। अब यहाँ पे मैं वैल्यू लिख रही हूँ, ये वैल्यू कैसे लिखनी है वो बाद में बताऊंगी, पहले मैं जल्दी से वैल्यूज ऐड कर देती हूँ। Three four five six seven eight, यहाँ पे आएगा जीरो थ्री और सिक्स, One four seven two five eight और ज़ीरो फोर एट, जहाँ पे आएगा मेरे पास ये एरे ब्रैकेट। सारी पॉसिबल वैल्यूज हमने लिखनी है। ज़ीरो फोर एट हो गया और टू फोर सिक्स, ये वाली वैल्यूज है, यही फाइंड करेगी कौन विनर है। कैसे? मेरे पास ये ज़ीरो है, ये वन है, ये टू है। ज़ीरो वन टू पे विनर है, थ्री फोर फाइव पे विनर है, सिक्स सेवन एट पे विनर है। जहाँ पे देखो ज़ीरो थ्री सिक्स, इधर हम चेक कर लेते हैं, zero three six, six seven eight है अभी। सिक्स कौन सा है? One two three four five six, six हो गया, सिक्स सेवन एट, तो यहाँ पे आएगा one four seven, one four seven, जहाँ पे आएगा, जहाँ पे, यहाँ पे मैं ड्रॉ करके दिखा रही हूँ, एक ये विनर, तीनों मैच इधर करने हैं, जिधर तीनों मैच करेंगे बस वहां पे विनर होगा। तीनों मैच करने की पॉसिबिलिटीज आपने चेक कर लेनी है, कहाँ कहाँ मैच करने हैं, एक इधर होगा, एक इधर होगा, तो यही बस पॉसिबिलिटीज है, बस इन्हीं वैल्यूज आप, को आपने लिख देना है। इसको याद करने की कोई जरूरत नहीं है, वहां से आप अपने अकॉर्डिंग देख सकती हैं। तो इसमें एक लगेगी लूप, तो यहाँ पे लगाओ फॉर लूप, क्योंकि यहाँ पे वन बाय वन ये चेक करेगा एक एक ग्रिड को। Let I is equal to zero, zero से स्टार्ट होना है उसने, कहाँ तक चलेगा, जो भी लाइंस डॉट लेंथ है चेक कर लेगा कितनी लाइंस है, एक एक प्लस करता जाएगा। अब देखो कहाँ कैसे इसके ने इसने चेक करना है, आपने इसको बोलना है कि तीन वैल्यूज, ये जो वैल्यूज है ना तीन वेरिएबल में स्टोर कर दो। लाइंस डॉट जो आई की वैल्यू है लाइंस आई, आई की सारी वैल्यूज एबीसी में स्टोर कर दो। If logic लगाओ, इफ ये वाला हमने वेरिएबल बनाया है स्केयर ए एंड स्केयर, यहाँ पे लिखो A triple is equal to है square B and square A triple is equal to है स्केयर सी। इसको छोड़ो समझने को, डायरेक्ट हम इधर चलते हैं, समझना कैसे है इसको, यहाँ पे चलो आउटपुट पे। ये तीनों कब विनर कैसे होना है, जब ए बी के इक्वल हो, बी सी के, ए सी के, तीनों एक दूसरे के इक्वल हो तब वो विनर होगा। तो बस वही लॉजिक लगाया है इसको। रिटर्न कर दो स्केयर ए। तो ये रिटर्न कर देगा, अगर कोई विनर होगा तो हमें रिटर्न कर देगा, जो भी विनर है। कोई विनर नहीं हुआ, रिटर्न नल, कुछ भी ना रिटर्न करे। अब ये कोड लग गया विनर का, इसको रिफ्रेश करो पहले, पहले हम चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे मेरे पास मैसेज आना चाहिए, वो तो हमने लगाया ही नहीं। अगर कोई विनर होगा तो प्रिंट कराओ कोई मैसेज, इधर ही चलते हैं। मैसेज कैसे प्रिंट कराना है, एक ना हम डिव लगा लेते हैं लास्ट में जाके, ये वाला जो एच टी एम एल का कोड है ना, इधर कहीं लगा दो डिव। ये वाला मेन मेन यहाँ पर है, इधर लगाओ एक डिव लगाओ, क्लास नेम इसको दे दो गेम इन्फो, इसको आप डिजाइन कर लेना। यहाँ पे हम प्रिंट कर देंगे स्टेटस। अब जो स्टेटस क्या है इसी के थ्रू हम इसको प्रिंट कराएंगे। इधर आ जाओ, यहाँ पे चलते हैं, मैसेज कौन सा प्रिंट कराना है, कॉन्स्ट विनर नाम का वेरिएबल बना लो। जो कैलकुलेट वाला फंक्शन बनाया है उसके बीच जो बोर्ड है एक ऑब्जेक्ट क्रिएट कर लो, लेट स्टेटस, वो स्टेटस जो हमने लगाया इसको यहाँ पे डिफाइन करो। If winner status को, जो भी स्टेटस रहेगा स्टेटस is equal to ये वाला एस्केप बटन के नीचे जो ये वाला सिंबल है इसको प्रेस कर दो, यहाँ पे लिखो दो विनर। विनर कौन है, साथ में उसका नाम लिखना है। नाम कैसे आएगा, विनर डॉलर, यहाँ पे लिखो विनर, तो विनर के बीच वो अपने आप शो हो जाएगा। एल्स में जाके स्टेटस को स्टेटस is equal to ये वाला सिंबल, नेक्स्ट प्लेयर भी हमने बताना है कौन सा होगा, कैसे प्रिंट कराएंगे, डॉलर नेक्स्ट प्लेयर किसके बीच है, नेक्स्ट के बीच। चेक कर लेते हैं वेरिएबल का नाम, जहां पे हमने नेक्स्ट लगाया ना इसी के बीच नेक्स्ट प्लेयर आना है, उसको यहाँ पे प्रिंट कर दो। नेक्स्ट प्लेयर भी आ गया, लेकिन डायरेक्ट हम नहीं प्ले कर सकते इसको। नेक्स्ट के बीच टर्नरी ऑपरेटर लगेगा, या तो मेरे पास एक्स आएगा या मेरे पास ओ आएगा। तो टर्नरी ऑपरेटर हमारे पूरे कोड को बहुत ही आसानी से प्रिंट कर देता है, नहीं तो हमें बहुत सारी कंडीशंस लगानी पड़ेगी। टर्नरी वैसे एक लाइन में सारी कंडीशन हमारी चेक कर लेगा। नेक्स्ट जो भी टर्न होगी उसको या तो जे प्रिंट हो जाए या फिर जे, नेक्स्ट जो भी टर्न है या जे हो जाए या प्रिंट जे हो जाए। तो ये एक एक करके दोनों को प्रिंट करता रहेगा। पहले इसको रिफ्रेश करके देख लेते हैं। अभी मेरे पास है एरर, ये हमारे पास किधर से आ गया, इंपोर्ट। ये देखो अपने आप कुछ ना कुछ यहाँ पर अपने आप इंपोर्ट हो जाता है, तो आप चेक कर लिया करो। अब देख लेते हैं, अभी आई एरर कैलकुलेट, ये वाला कैलकुलेट मैंने यूज किया है। ये वाला जो हमने लगाया ना पूरा कोड, मैं इसको उठा के लास्ट में लगा दूंगी। इसको ना वैल्यूज नहीं मिल रही, तो मैं यहाँ से उठा के बिल्कुल लास्ट में जाके इसको ऐड कर देती हूँ लास्ट में। कई बार ऐसा होता है कि इसको जो भी हमने फंक्शन क्रिएट किए ना उसको मिलते नहीं है, तो इसको हम लास्ट में लगा, लगा देंगे। इसके ऊपर जितने भी फंक्शन हो गए वो सारे के सारे इसको मिल जाएंगे। मतलब इसके बीच सारे फंक्शन आने चाहिए जिससे पहले डिफाइन किए हैं। अगर मैं यहाँ पे लगा दूंगी ना, जहाँ पे लगाया था मैंने, उसके बाद जितने फंक्शन है वो उसको मिले नहीं, इसीलिए वो मेरे पास आउटपुट नहीं आ रही थी। अब यहाँ पे कोई एरर नहीं है। नेक्स्ट प्लेयर आ गया मेरे पास एक्स, जहाँ पे क्लिक करो तो नेक्स्ट प्लेयर जहाँ पे देखो चेंज हो रहा है, फिर से चेंज हो रहा है। अब यहाँ पे मेरे पास देखते मैसेज आ रहा है कोई, तो बिनर का नहीं आया। अब यहाँ पे बिनर का हमने लगाना है, तो मेरे पास जो बिनर वाला कोड अभी वर्क नहीं किया, इधर चलते हैं। ये रहा मेरे पास बिनर का कोड। यहाँ पे हमने जो लूप लगाई थी ना, लूप के बीच मैंने if condition लगाई है, इसी ने विनर फाइंड करना है। और मैंने जहाँ पे लिखा हुआ है ए की ब्रैकेट हमने बंद नहीं की और यहाँ पे बंद कर दी, तो इसका लॉजिक गलत हो गया। तो यहाँ पर ए की ब्रैकेट स्क्वायर ए लिखा है ना, इसकी ब्रैकेट यहाँ पे ही बंद होनी थी, मैंने इसको लास्ट में बंद किया तो विनर आ गया। देखो अपने आप रिफ्रेश हो गया, विनर आ गया। फिर से रिफ्रेश करते हैं, यहाँ पे इसकी टर्न। अब दूसरा प्लेयर हम देखेंगे, यहाँ पे आ गया। अब ये विनर होना चाहिए, तो यहाँ पे देखो विनर जी आ गया। ये कोड हो गया कंप्लीट। इसमें आप नेक्स्ट एक रीसेट या फिर न्यू पे क्लिक करेंगे, गेम अपने आप रीस्टार्ट हो जाए, वो बटन ऐड करना है। जहां पे ही चलते हैं, जिधर हमने स्टेटस प्रिंट कराया था ना, उधर चलते हैं। जहां पे ये रहा, ये स्टेटस पे प्रिंट कराया था, इसी के बाद एक बटन लगा लो। बटन जब कोई बंदा इस पे क्लिक करेगा तो इसको आप रीस्टार्ट नाम दे दो। ऑन क्लिक का फंक्शन बना लो। ऑन क्लिक, जब कोई बंदा क्लिक करेगा, रीसेट नाम इसको दे देते हैं बस। रीसेट की कोडिंग लगानी है, इसको कॉपी कर लो। बहुत ही छोटा सा कोड है, जस्ट जहां पे आके कहीं भी ऊपर जाके रीसेट को इसकी कोडिंग इसके अंदर लिखो। कैसे कैसे करना है, जो मेरे पास सेट नाम इसका क्या था, सेट हमने जहाँ पे एक नाम इसको दिया था, एक था बोर्ड, एक ये वाला हटा दो, एक मैंने स्क्वायर नाम दिया था, सेट बोर्ड था, एक मैंने सेट बोर्ड बनाया हुआ है। सेट बोर्ड को जस्ट इसमें कॉल कर दो इनिट। इनिट हमारा मेन फंक्शन जो हमने टॉप पे बनाया था, ये सब कुछ जीरो कर देगा। तो इनिट वाला जो कॉल हो जाएगा वो नल मतलब खाली, पूरा जो ग्रिड है उसको खाली कर देगा। उसके बाद एक तो इसको बिल्कुल ब्लैंक करना है, एक सेट करेंगे जो नेक्स्ट था उसको ट्रू कर दो, बस चेक कर लेते हैं। रीस्टार्ट पे फिर से पे यहाँ पे कुछ ना कुछ फिल कर दो, रीस्टार्ट, फिर से फिल करो, रीस्टार्ट, तो पूरी हो गई गेम कंप्लीट। रीस्टार्ट भी बटन लग गया, यहाँ से रिफ्रेश करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो ये हो गया हमारा टॉपिक कंप्लीट। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।